नमस्कार, स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में। बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की। शिवसेना के निशाने पर अब पाकिस्तानी अदाकार। Ghulam Ali के कंसर्ट को रद्द करने के बाद शिवसैनिकों ने कसूरी के पुस्तक विमोचन समारोह के पहले जमकर बवाल मचाया था। इसके बाद शिवसैनिकों का अगला निशाना बी सी सी आई का दफ्तर बना, जहां वे अध्यक्ष शशांक मनोहर की टेबल पर चढ़ गए। अब शिवसेना का अगला निशाना पाकिस्तानी कलाकार है। शिवसेना ने धमकी दी है कि वे फिल्म रईस में अदाकारा Mahira Khan और ए दिल है मुश्किल में Fawad Khan को महाराष्ट्र में फिल्मों का प्रचार नहीं करने देगी। यही नहीं, शिवसेना ने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला बोलते हुए उन्हें ढोंगी बताया है। शिवसेना के दफ्तर के बाहर एक बड़ा पोस्टर लगाया गया है, जिसमें बाल ठाकरे के सामने मोदी को झुकते हुए नमन करते हुए दर्शाया गया है। बीकानेर में जब्त की जा सकती है रॉबर्ट वाड्रा की जमीन। बीकानेर में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा की जमीन का विवाद फिर से तूल पकड़ने लगा है। राजस्थान सरकार ने कहा है कि वाड्रा की बीकानेर में ली गई तेरह सौ तीस बीघा जमीन को जब्त किया जा सकता है। बीकानेर में वाड्रा के पास तय अनुमति से कहीं ज्यादा की जमीन है। सरकार का कहना है कि यहां पर दो सौ अस्सी बीघा जमीन से ज्यादा की इजाजत नहीं है। उधर हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि वाड्रा के स्वामित्व वाली कंपनी स्काईलाइट हॉस्पिटैलिटी को बदलने की भावना से नोटिस जारी नहीं किया गया है, बल्कि इसके सभी डिफॉल्टरों को नोटिस जारी किए गए हैं। स्टार क्रिकेटर अमित मिश्रा के खिलाफ बेंगलुरु में प्रकरण दर्ज। भारतीय क्रिकेटर अमित मिश्रा को बेंगलुरु पुलिस ने पूछताछ के लिए तलब करते हुए एक सप्ताह में पेश होने के आदेश दिए हैं। मिश्रा पर आरोप है कि उन्होंने होटल के कमरे में महिला का शारीरिक उत्पीड़न करने के साथ अपशब्द कहे। लेग स्पिनर मिश्रा को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पहले दो टेस्ट के लिए भारतीय टीम में शामिल किया गया है। पीड़ित महिला का आरोप है कि वो पिछले तीन साल से अमित मिश्रा को जानती है। उसने आरोप लगाया कि मिश्रा ने उनका शारीरिक उत्पीड़न किया और गंदे शब्द कहे। ये घटना क्रिकेटर के होटल के कमरे में उस समय हुई जब वह पिछले महीने ट्रेनिंग शिविर के दौरान भारतीय टीम के साथ शहर आए थे।